दोस्तों सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजी क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं तो प्लीज इस वीडियो को टक्से लाइक कर दें कि तजुरुवे ने एक बास सिखाई है कि सबसे गहरी जो किसी अपने ने पहुंचाई है मैंने अपनों नहीं सिखाया है कि ओई अपना नहीं होता मैंने अच्छा बनकर भी देखा है लोग तब भी बुरा है कहते हैं कुछ चीजे अकरती वज़ा से नहीं बलकि आद्म सम्मान के लिए छोड़नी परती है आप रिस्टी बना कर भी क्या कर लोगी जब सामने वाले का इरादा ही नहों निभाने का अगर कोई आपके बीना खुस है तो उसे खुस ही रहने दो उसके ज़्यादा पीछे पर कर अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को कभी मत खोना जो जा रहा है उसी जाने दो वो आज रुख भी गया तो कल चला ही जाएगा सचाई हमेशा खामोस रहने वाले इंसान के अंदर है मिलता है जोट बोलने वाले तो हमेशा सोर मचाते हैं जब किसमत साथ ना दे तो समझ लेना सिर्फ आपके मेहनत ही आपका साथ देगा तुम जितना ज़्यादा इमानधार सची और सरल हो जाओगे उतने ज़्यादा ठगे जाओगे और उतने ज़्यादा धोके खाओगे जिनका वक्त खराब है उनका साथ जरूर दूँ लेकिन जिनकी नियत खराब है उनसे दूर रहना ही बहतर है जिन्दगी छोकी नहीं होती, लोग जीना ही देर से सुरू करते हैं जब तक राष्टे समझाते हैं, तब तक लोटने का वक्त हो जाता है रिस्ते कमजोर नहीं होने चाहिए अगर एक खामोस है, तो दूसरे को आवाज देनी चाहिए सफलता पा लेना कोई बरीबात नहीं है लेकिन सफलता को समाली रगना बहुत बरीबात होती है तास का जोकर और अपनों की ठोकर अकसर पुरी बाज़े ही घुमा देती है इस जब रख्ये, दूर्यों की मलाल उसे भी होगा जब तु किसी और का होगा, तो महबत का एहसास उसे भी होगा, इतना अजीद है न, भरोसा किसी एक इनसान की सचाई को देख करी सुरू होता है, और फिर उस इनसान की असली सचाई जानकरी, खत्म हो जाता है, ये दुनिया वरी मतलब ही है, इसे अच्छाई की उमीद कभी म करना कोई भी यहां आपका पर्मानेंट साथ देनी वाला नहीं है अगर जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते हो तो अकेले चलना सीख लो इसके भी चाहते हो और सकून भी चाहते हो गजब करते हो और मावस की रात में चांद जाते हो रात को रोकर सोना और सुबह उठकर किस किसी को महसूस ना होने देना जिंदगी ये हुनर भी सिखा देती है अज्यानी होना उतने सर्म की बात नहीं है जितना कि सीखने की इच्छा न रखना होता है छोड़ने वाले छोड़ जाते हैं मुकाम कोई भी हो निभाने वाले निभा जाते हैं चाहिए हालात कोई भी हो ये दुनिया तवाई की मोर पर खरी है और तुम मुझे देखो मुझे फिर भी तेरी ही परी है किसी से प्यार करो तो इतना करो कि जब भी उसे तकलीफ आई तो सबसे पहली तुम्हारी याद आए खुद का मान अगर चाहो तो औरो का भी मान रखो कहने को अगर जीब मिली है तो सुनने के लिए भी कान रखो कुछ लोग हमसे पाइदा उठाते विए भी कुछ इस तरह पेसाती है कि जैसे वो हमसे फाइदा उठा कर भी हम पर ही कोई एहसान कर रही हो जिन्दगी के उस मोर पर खरे है ना कुछ पाने की खुसी होती है और ना कुछ खोने का गम होता है जिन्दगी में जब जब किसी के साथ की जुरत परी है मैंने खुद को हमेसा अकेला पाया है जहां आदर नहीं वहाँ जाना मत जो सुनता नहीं उसे समझाना मत जो पचता नहीं उसे खाना मत और जो सच बोलने पर भी रूठ जाए, उसे कभी मनाना मत, जो बहवार आपको दूसरों से पन्ना हो, वैसा बहवार आप भी दूसरों के साथ ना करें, तक कुछ तुम बनोगे नहीं, तक तक ना तुम्हें कोई इच्चत देगा, और ना ही तुम्हारी कुछ सुनेगा, जि पाने के लिए, जिने पता है कि अकेलापन क्या होता है, वो लोग हमेशा दूसरों के लिए हाजी रहती हैं, सबकी असलिया से वाकी फेहम, खामोश चरूर हैं, लेकिन अंधे नहीं हैं, अक्सर उन्हीं लोगों के दिल तूटती हैं, जो हमेशा दूसरों का दिल रखने की कोसिस करते हैं बात थोरी करवी है लेकिन सची है इस दुनिया में जो इंसान दर्द छुपाना सीखया वह सच में जीना सीखया जिनका दिल बरा होता है ना उनको दर्द भी बरे ही मिलते हैं वक्त अगर एक सा रहता तो फिर अपनों की पहचान कैसी होती कुछ तो हमारी इतन दोस्तों का होना भी जरूरी है क्योंकि हर वक्त महबत सात नहीं देता भूल होना अकृती है मान लेना सतकृती है और उसे सुधार लेना प्रगती है हम खामोस तब होते हैं जब हमारे अंदर बहुत सोर होता है कुछ दर्द जिन्दगी में ऐसे मिले जिन्होंने जान भी देली और जिन्दा भी छोड़ दिया हिरा बनाया है इस्वर ने हर किसी को पर चमकता वही है जो तरासने की हस्ते गुजरता है कभी परसित्यों के हाथों की कटपुतली ना बने क्योंकि आप अपनी हालात बदलने का दम रखते हो हम सफर चाहे गरीब हो पर अच्छा होना चाहिए जो आपकी इच्छत करें क्योंकि गरीबी काटी जा सकती है पर किसी बुरे इंसान के साथ जिन्दगी काटना बहुत मुश्किल होता है अभी चिठी कभी राखी कभी मनी ओडर आते थी वो दिन कुछ और थी जब डाकी भी खुसिया लाते थी समंदर जैसी है अप रिस्ती सिखा देते इंसान में कोई ना कोई प्रतिवा जरूर होती है लेकिन लोग इसे दूसरी की जैसा बनने मी नश्ट कर देते हैं सोच अगर खुबसूरत हो तो सब कुछ अच्छा नजलाता है अपने आज कोई ये सोच कर मत पर बात करो कि मेरे पास बहुत सारे कल है किसी सही इंसान के साथ कितना भी गलत मत करना कि उसके साथ किये गए धोके का पस्तावा आपको सारी जिंदगी करना पड़े जिसमें नुकसान सहने की ताकत हो वही मुनाफ़ा कमा सकता है फिर चाहे वो कारोबार हो या रिस्ते हो दुनिया में चाहे हजार रिस्ते बनाओ लेकिन एक रिस्ता ऐसा जरूर बनाओं कि जब वो हजारों तुम्हारे खिलाफ हो जाएं लेकिन वो एक हमेशा तुम्हारे साथ खरा रहें प्रेम अगर सच्चा होगा तो वो आपकी प्रश्चा नहीं बलकि प्रतिक्षा करेगा कितने अजीव लोग हैं बात को पकर कर इंसान को छोड़ देते हैं किसी की जिन्दगी में अगर आपको बार बार चलील किया जाता है तो उसकी जिन्दगी से आप ऐसे निकल जाओ कि जैसे कभी थे ही नहीं वुस्सा भी उन्हीं पर करो जिस पर आपको यकीन हो कि वह तुम्हें मना लेगा रोने से दर्द खत्म नहीं होता लेकिन दिल को सकून जरूर मिलता है रिस्ते निभाने के लिए खुबसूरत नहीं बलकि समझदार साथी की जुरत होती है एहंकार भी अवस्यक है जब बाते अधिकार, चलत्र और सम्मान की हो जिन्दगी में पैसी और पावर को नहीं सभाव और समंधों को एहमियत देनी चाहिए जिन्दगी को बेहतर बनाने के लिए मेरे साथ क्या हो रहा है सोचने की बजाए मैं क्या कर रहा हूँ, ये सोचना सुरू कर दीजिए एक तेरा ही प्यार सच्चा है मा, औरों की तो सर्ते ही बहुत है जब जिन्दगी की गारी सही पट्री पर होती है, तो सब साथ चलते है लेकिन जब जड़ा सा रास्ता खराब होता है, तो कोई साथ नहीं देता चाहने वाले तुम्हें हाजारों मिलेगे, लेकिन परवा करने वाला हर कोई नहीं होता अब मुझे रास आखिया या खेलापन, अब आप अपने वक्त का अशार डालीजिए दोस्ती के बाद मुहबत हो सकती है, लेकिन मुहबत के बाद दोस्ती कभी नहीं हो सकता क्योंकि दवा मरने से पहले काम आता है, मरने के बाद नहीं सत्रेंज में वजीन और जिन्दगी में जमीन, अगर मर जाए, तो समचो खेल ही खत दोस्तो यदि आपको ये वीडियो चे तो वीडियो को लाइक करे और कमेंट बॉक्स में ओमनमस सीवायली के और हमारे चैनल को सस्क्राइब करें धनेवाद दोस्तो